नमस्कार दोस्तों, देखिए मित्रों, आज हम जिस विषय पर बात करने वाले हैं एक बहुत महत्वपूर्ण विषय है जो कि हमारे जीवन से जुड़ा हुआ है। अगर मैं ये दुनिया भी छोड़ दूं तो चार पांच दस दिन लोग याद करेंगे। कोई वीडियो वाले भी देखेंगे, बच्चे थोड़े ज्यादा याद कर लेंगे, यार कैसे पढ़ा रहे थे, अब वीडियो ही स्टॉप हो गए। थोड़ा सा दुख जो हमेशा डिसलाइक करते हैं उनको भी थोड़ा सा दुख होगा कि यार जिसको डिसलाइक करते थे अब यार वीडियो ही नहीं आते यार, तो बेचारा बनाता था हमेशा, अब तो किसके डिसलाइक करें।
नमस्कार साथियों, तो ये जो आवाज़ आपने सुनी है मित्रों, ये थी Ajay Choudhary sir की और आप सभी उनको बहुत ही चाहते हैं मित्रों, इसीलिए आप मैंने एक वीडियो प्रेषित किया था और उन पर बहुत सारे कमेंट आप लोगों ने किए हैं। लेकिन एक सवाल आपका रहता है मित्रों कि आप ही Ajay Choudhary sir हो, तो आज इस आवाज़ के माध्यम से देखिए मैंने एक वीडियो अजय सर का प्रेषित किया है और एक अपना साथ में कर रहा हूँ, तो आप डिफरेंस इसमें पता कर सकते हैं अच्छे से कि मैं Ajay Choudhary sir नहीं हूँ। हाँ, थोड़ी बहुत उनसे ट्यून है वो मिलती होगी, लेकिन Ajay Choudhary sir की जो आवाज़ है वो दिल को छूने वाली थी मित्रों। आप सभी इसीलिए उनको चाहते हैं और जो उनका पढ़ाने का तरीका था वो भी लाजवाब। हालांकि कुछ समय से उनके वीडियो आ नहीं रहे हैं, कारण क्या है ये हमें भी नहीं पता है मित्रों। या कोई बीमार हैं या कोई घर में इस प्रकार की स्थिति है जिसके कारण वो वीडियो प्रेषित नहीं कर पा रहे हैं। बच्चे कमेंट करते हैं कि सर आप पता करें। देखिए हमारे पास में ये वीडियो ही एक जरिया है, आप जितना ज़्यादा इसको लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे, हो सकता है सर के पास में भी ये वीडियो जाए। लाइक एक जरिया होता है मित्रों किसी व्यक्ति के पास में वीडियो को पहुंचाने का, तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर कर दें, कमेंट भी करें मित्रों, जिससे Ajay Choudhary sir के पास में ये वीडियो जा सके और वो आपसे जल्द से जल्द रूबरू हो सकें। काफ़ी समय से जो हमारे साथी हैं वीडियो देखते हैं वो बोलते हैं कि सर आप ही Ajay Choudhary sir हो, लेकिन आज ये आपको पता चल ही जाएगा इस वीडियो के माध्यम से। अब देखिए मित्रों, जो आपने कमेंट किए हैं वो किस प्रकार के हैं एक बार देख लेते हैं उनको भी। मेरा मकसद यही है मित्रों कि Ajay Choudhary sir जहां पर भी हों, इस वीडियो के माध्यम से आप सभी से रूबरू हूं, जल्द से जल्द रूबरू हूं, क्योंकि आप उनसे इतना जुड़े हुए हैं। देखिए इनके कमेंट किस प्रकार के जो अपने साथी हैं उनके आए हैं। ये है बीना, आपको पहली बार सुना तो ऐसा लगा जैसे अजय सर को सुन रही हूँ, मुझे डाउट था कि कहीं आप ही अजय सर तो नहीं। Thanks a lot sir, आप अच्छा पढ़ाते हैं। तो ये बीना है, इन्होंने इस प्रकार से कमेंट किया है कि पहली बार जब आपको सुना तो अजय सर की आवाज़ की तरह ही आपकी आवाज़ मेरे को लगी। और देखिए इतने ज़्यादा कमेंट किए हैं।
ये सारू है, इन्होंने लिखा है सर की ही आवाज़ है ये 100%। कहाँ हैं अजय सर, मिस you. प्रत्येक कमेंट देखते हैं जो भी आपने किया है। सर प्लीज़ कम बैक। देखिए कितना प्यार करते हैं। ये एक कमेंट और है, हमें अजय सर की बहुत ज़रूरत है और याद भी बहुत आ रही है। हमारे गुरुदेव सबके भले की सोचते हैं। अब ऐसा क्या हुआ है कि सर अपने स्टूडेंट को बिना बताए ही इस प्लेटफॉर्म से ओझल हो गए हैं? कोई तो कारण है। क्या कोई हमें बता सकता है कि सर क्यों नहीं आ रहे हैं? प्रत्येक के कमेंट देखते हैं मित्रों। सर प्लीज़ हमें गाइड करें, हमें आपके आशीर्वाद की बहुत ज़रूरत है। प्लीज़ सर, I wish कि आप अच्छे होंगे। सर प्लीज़ आप कहीं भी हों एक बार वीडियो बनाकर अपनी खैरियत बताइए प्लीज़, बहुत चिंता हो रही है। चिंता तो होगी मित्रों, लगभग 7-8 महीने का समय हो गया है, अभी तक कोई भी वीडियो इनके द्वारा प्रेषित नहीं किया गया है और ना ही कोई सूचना है इस प्रकार की कि वीडियो क्यों नहीं प्रेषित किए जा रहे हैं। ये सुशीला कुमारी ही सेन है, इन्होंने लिखा है सर जी प्लीज़ कैसे हो? सर जी आपके मार्गदर्शन की बहुत बहुत ज़रूरत है, प्लीज़ सर जी। सारू ने फिर लिखा है ऐसा क्यों लग रहा है सर के साथ कोई अनहोनी तो नहीं हो गई है? हम तो भगवान से यही दुआ करते हैं कि सर जहां भी हों सुरक्षित हों और जल्द से जल्द आपके सामने आएं। सर कहाँ हो आप, हम बहुत टेंशन में हैं। अनीसा चौधरी ने लिखा है सर प्लीज़ हमें गाइड करें। और ये पी शर्मा हैं जिन्होंने लिखा है सर कहाँ हो, अरे कोई तो ऑफलाइन का स्टूडेंट होगा या उनका कोई फैमिली मेंबर होगा, कोई ज़रूर बताए प्लीज़। मेरा reet का पेपर है पर जब भी सर को याद करती हूँ कलेजा सा फटने लगता है। सर ठीक हैं। अजय सर आप तो बहुत सुलझे हुए इंसान हैं सर, आपको गलत कदम नहीं उठा सकते, पर जहां भी हो बस एक बार कह दो मैं ठीक हूं, हमारे लिए इतना ही काफ़ी है। देखिए ये जो शब्द हैं बच्चों के दिल से निकले हुए हैं, आप सोच सकते हैं कि कितना प्रेम करते हैं। और जो पढ़ाने का उनका तरीका था मित्रों, एक अलग ही छाप छोड़ी है। यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा फायदा हुआ है छात्रों को। ये प्यार हर किसी के नसीब में नहीं होता है मित्रों। जो मेहनत करते हैं, दिल से मेहनत करते हैं, आप सा-, आप सभी के साथ में अच्छे से जुड़ते हैं और जो उनका व्यवहार था, प्रत्येक चीज़ को बारीकी से बताना, वही आपके दिल को छूता है।
कमेंट की भरमार है, कहाँ गए sir ji Ajay choudhary sir, please कोई तो बताओ सर कहाँ गए हैं। ये रेखा है, देखिए इसकी। अजय सर आपकी आवाज़ सुनने को तरस गए हैं, ऐसा लगता है जैसे हमारा कोई अपना हमसे बिछड़ गया। सर प्लीज़ लौट आइए यूट्यूब पर, आप जैसा कोई नहीं, प्लीज़ सर लौट आइएगा। ये देखिए, प्रत्येक छात्र की आवाज़ दिल से निकली हुई है मित्रों, उनसे जो जुड़ाव है। प्लीज़ सर जी, सर जी को वापस लाइए ना सर जी। मैं पूरी तैयारी सिर्फ अजय सर जी से ही कर रही हूँ, उनके नोट्स के अलावा कुछ भी नहीं पढ़ती। और reet का सिलेबस कितना बड़ा है, लेकिन सर अब आते ही नहीं। बिल्कुल मित्रों, जो वो पढ़ाते थे ये हंड्रेड परसेंट सत्य है मित्रों कि फिर उन आपको उनसे बाहर पढ़ने की आवश्यकता ही नहीं पड़ती थी। अच्छे से प्रत्येक शब्द को समझाना, बारीकी से समझाना, ये उनका तरीका लाजवाब था। विक्रम ने लिखा है, नमस्ते सर, आपकी एक नई आवाज़ सुनने के लिए तरस रहे हैं, आपका नया वीडियो क्यों नहीं आ रहा है, प्लीज़ बता दीजिए सर। सर जी आप सामने भी नहीं आते और अब तो आपकी आवाज़ भी नहीं सुनाई देती, प्लीज़ सर जल्दी आ जाइए प्लीज़, वो ही हमारी लाइफ सेट कर सकते हैं, प्लीज़ कहाँ हो सर आप? अजय सर के कोई तो कांटेक्ट होगा यूट्यूब पे जिसको पता होगा। सच में सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, कहाँ हैं अभी सर, कोई नया वीडियो नहीं है। ये निर्मला नेहरा हैं। कोई मीडिया वाले को कहते हैं पता कर लेंगे अजय सर कहाँ से हैं, कोई तो होगा जो लोकल होगा, जो सर को जानता होगा। ये तो अजय सर की ही आवाज़ है। मैंने बहुत बार सर का कॉन्टेक्ट सर्च करने की कोशिश की, गूगल और ऐप पर भी, लेकिन सर का पता ही नहीं कहाँ है। नहीं पता सर कैसे हो, पता है क्या क्या हुआ है? हाँ सर जी आप कहाँ हैं, प्रत्येक का यही सवाल है मित्रों। सर कहाँ है सर, प्लीज़ बताइए, टेंशन हो रही है सर, क्या आपको पता है क्या सर कहाँ है, क्यों नहीं आ रहे वो, प्लीज़। ये देखिए, ये किसी को भी नहीं पता है मित्रों, उनसे जो जुड़े हुए हैं परिवार के लोग वही जानते होंगे, बाकी कोई कॉन्टैक्ट नंबर नहीं है उनके। सर प्लीज़ उनको बुलाइए। अब देखिए, हम तो वीडियो प्रेषित कर सकते हैं, आप जो ही लाइक करेंगे वीडियो आगे जाएगा, और आपके लाइक में इतनी ताकत है मित्रों, यूट्यूब पर, यूट्यूब पूरे वर्ल्ड में फैला हुआ है सर, जहां पर भी होंगे वहां पर हंड्रेड परसेंट वीडियो पहुंच जाएगा अगर आप लाइक करते हैं तो। सर एक वीडियो बना के बता दो क्या प्रॉब्लम है, बता दो सर, टेंशन होती है आपके लिए। अचानक बिना बताए कहाँ गए, प्लीज़ सर।
कोई तो होगा जिसको सर के बारे में पता हो, कोई ऑफलाइन स्टूडेंट या कोई जो पर्सनली सर को जानता हो, उनकी टीम का कोई मेंबर हो। ऐसी क्या बात हुई है जो सर ने पाँच महीने से एक भी पोस्ट नहीं डाली है? हालांकि ये समय बहुत ज़्यादा हो गया है, ये पहले की है इनकी, जो अपने ही चैनल पर इन्होंने कहा है बच्चों ने। सर जी आपकी आवाज़ भी अजय सर जी से मिलती जुलती है। हाँ, थोड़ी बहुत मिलती होगी, लेकिन मित्रों बहुत ज़्यादा डिफरेंस है उनकी आवाज़ में और मेरी आवाज़ में। थोड़ा बहुत तरीका उन्हीं से सीखा हुआ है पढ़ाने का, तो उसी प्रकार से पढ़ाते हैं आपको। ये सर कौन है सर? ये मैं सुरेश रेवाड़ हूँ और वो Ajay choudhary sir हैं। फैमिली प्रॉब्लम्स हैं उनके, ये लिखा है लक्ष्मी चौधरी ने। इनको थोड़ा बहुत हालांकि पता होगा, इसलिए ही इन्होंने कहा है। और जो मेरी आवाज़ है उसी को देखिए क्या बता रहे हैं, ये आवाज़ उनके पास का ही कोई है, सेम वॉइस, सेम लहजा और सेम टोन। जहाँ के सर हैं वही के ये हैं, एक ही टोन है दोनों की, एक ही जगह के हैं दोनों। झुंझुनू सीकर में भी काफ़ी अंतर है भाषा के टोन में। सर को ऐसा क्या हो गया कि वो एक वीडियो भी नहीं बना सकते? कोई तो कुछ बताओ। तो मैं तो आग्रह फिर से करूंगा प्रिय स्टूडेंट सभी से आपको कि किसी को भी अगर जानकारी है तो प्लीज़ बताएं छात्रों को, जिससे थोड़ी सी जो आत्मसंतुष्टि होती है वो तो कम से कम हो छात्रों को। सर पता करो ना सर कैसे हैं, Ajay choudhary sir के बारे में पता करो प्लीज़। एक बार सर लाइव आ जाओ सर प्लीज़, आप कहाँ हो, आपकी आवाज़ भी सेम है। ये कह रहे हैं हाँ थोड़ी बहुत मिलती होगी, एक बार लाइव आइए सर, सर प्लीज़ उनको बुलाइए। और ये वीडियो मैंने प्रेषित किया था मित्रों उनको खोजने के लिए, कम से कम उनके पास में ये वीडियो पहुंचा हो। आपने लाइक बहुत सारे किए हैं, बहुत सारे कमेंट किए हैं। और आज वाला जो वीडियो बनाया जा रहा है वो भी आप सभी के लिए है, जिससे सर के पास कम से कम यह आवाज़ पहुंच सके और सर आपसे जल्द से जल्द रूबरू हूँ। अनीसा चौधरी ने कहा है अक्षित गुज्जर तो भाई आप ढूंढो ना, या किसी से पूछो कहाँ है सर एक बार। अक्षित गुज्जर कह रहे हैं सर अनीसा जी पता नहीं फैमिली प्रॉब्लम्स हैं या और पता नहीं। यही बात है, बस सब यही कह रहे हैं, कुछ फैमिली प्रॉब्लम्स हैं या अन्य कोई क्यों नहीं आ रहे हैं। अजय सर का होम सचिवालय के पास में आसपास बता रहे हैं। और रामवीर सिंह गुज्जर हैं, इन्होंने लिखा देखिए ये वीडियो प्रेषित किया था मैंने, मेरी ही आवाज़ है सर आप Ajay choudhary हो। ये आवाज़ तो सर Ajay choudhary जी की ही है। अब देखिए मित्रों आपको लगता है ऐसा, लेकिन है नहीं, ये मेरी आवाज़ है। सर आप Ajay choudhary जी ही हैं। सर कहाँ हो आप, हम बहुत टेंशन में हैं।
जो रोज़ वीडियो देखते थे मित्रों सर के, उनको निश्चित तौर पर याद आ रही है। पुराने जितने वीडियो हैं वो उतने ही डले हुए हैं। आगे पाँच सात महीने से कोई वीडियो उनका आया नहीं है। कोई नया चैनल बना लिया है तो वो भी सामने नहीं आया अभी तक। और हमें ये जानकारी नहीं है सर कैसे हैं, क्या प्रॉब्लम है जिसके कारण वीडियो प्रेषित नहीं कर पा रहे हैं। बस ये एक जो चैनल है ये एक माध्यम बन रहा है सिर्फ उन तक पहुंचने का, और पहुंचा सकते हैं मित्रों वीडियो को आप सभी लोग जितना लाइक करेंगे, जितने कमेंट करेंगे, हंड्रेड परसेंट उनके पास में वीडियो पहुंचने की संभावना है। और आज आपको ये डिफरेंस पता चल ही गया होगा मित्रों कि मैं Ajay Choudhary sir नहीं हूँ। हाँ, थोड़ी बहुत उनकी जो आवाज़ है वो मेरे से मिलती जुलती हो सकती है। तो ये जानकारी थी मित्रों, और मैं तो यही कहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, जिससे आपकी जो भावनाओं का जुड़ाव है सर के प्रति, ये बातें सभी सर तक पहुँचें, जिससे सर जल्दी से जल्दी आप सभी के सामने आएँ। आज के लिए बस इतना ही मित्रों, कल फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।